नमस्कार, मैं हूँ रवि रंजन, आप देख रहे हैं Vimarsh News. बड़ी खबर गया से आ रही है। आज तीसरे दिन भी रेलवे परीक्षार्थियों का आंदोलन हिंसक होते जा रहा है। गया में परीक्षार्थियों ने पूरी ट्रेन को आग के हवाले कर दिया। उधर रेल मंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि परीक्षाओं पर रोक लगाई गई है और अब छात्रों से अपील की गई है कि वे रेलवे की संपत्ति को राष्ट्र की संपत्ति समझें और उसे नुकसान नहीं पहुंचाएं। देखिए पूरी खबर। RRB-NTPC के रिजल्ट में धांधली के विरोध में उत्तर प्रदेश और बिहार के छात्रों का प्रदर्शन हर रोज उग्र होते जा रहा है। बुधवार को भी गया जंक्शन पर आक्रोशित छात्रों ने जोरदार हंगामा किया और आक्रोशित छात्रों ने एक पैसेंजर ट्रेन को आग के हवाले कर दिया। हालात को काबू करने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे तो छात्रों ने भी पुलिस पर जमकर पथराव किया। जहानाबाद, समस्तीपुर, रोहतास समेत कई इलाकों में छात्र रेलवे ट्रैक पर उतर गए और नारेबाजी करने लगे। प्रदर्शन कर रहे छात्रों की वजह से कई जगहों पर ट्रेनें खड़ी रहीं। कई दिल्ली, मुंबई, कोलकाता जाने वाली कई ट्रेनें घंटों लेट हो गई। छात्रों के हिंसक प्रदर्शन को देखते हुए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उन्होंने कहा कि हमारे पास परीक्षा को लेकर कोई शिकायत नहीं आई है। हमने जांच कमेटी बना दी है और वो उसकी जांच करेगी। उन्होंने छात्रों से अपील की है कि रेलवे आपकी ही संपत्ति है और इसकी सुरक्षा करिए। रेल मंत्री ने कहा है कि कुछ लोग छात्रों के प्रदर्शन का गलत फायदा उठा रहे हैं। छात्रों को भ्रमित न किया जाए, ये मामला देश का है। छात्रों से अपील की है कि आप अपना विषय हमारे सामने रखिए और संवेदनशीलता के साथ हम उसे देखेंगे। हम आपको बताते चलें कि बिहार और उत्तर प्रदेश के लगभग डेढ़ करोड़ छात्रों ने एनटीपीसी परीक्षा दी थी और रिजल्ट को लेकर उत्तर प्रदेश और बिहार में अभ्यर्थियों के व्यापक विरोध प्रदर्शन को देखते हुए रेलवे बोर्ड ने ये फैसला लिया है कि अब रेलवे एनटीपीसी और लेवल वन परीक्षा पर फिलहाल रोक लगा दी गई है।
स्टूडेंट लोग इतना उत्तेजित ना हो। सरकार के स्तर से एक कमेटी का गठन किया गया है, इसमें जो भी है उसमें वो निकाला जाएगा, उसकी जांच करके, और किसी के बहकावे में ना आए और इस तरह का करके जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है उसको नुकसान ना पहुँचाए।
सर जान माल की सुरक्षा में कुछ।
नहीं, हम लोग हैं इसके लिए, जान माल की सुरक्षा हम लोग कर रहे हैं, मगर आप लोगों के माध्यम से जितनी जल्दी हो सके आप लोग भी इसको कहिए कि सरकार सारे अपनी तरफ से जो भी कदम है वो उठा रही है। एक कमेटी का भी गठन रेलवे बोर्ड द्वारा किया गया है, जो इस पूरे प्रकरण की जांच करेंगे और जो भी होगा उसके हिसाब से न्यायोचित कार्रवाई की जाएगी।
सर ट्रेन में आग लगाई सर।
ट्रेन में आग लगाई है, हम लोगों ने कुछ आइडेंटिफाइड हुए हैं, देख रहे हैं आगे कार्रवाई करेंगे।
अरेस्टिंग वगैरह भी हुआ है क्या सर?
अभी नहीं पता अभी, क्योंकि सारी टीम इधर उधर लगी हुई है, देखते हैं जब सब इकट्ठे होते हैं।
अभी अभी क्या अभी माहौल कैसा लग रहा है?
अभी माहौल थोड़ा शांत है, लड़के थोड़ा जो उत्तेजना थी थोड़ा कम हुई है, बाकी हम लोग देख रहे हैं कहाँ का क्या क्या नुकसान हुआ है।
चलिए, पूरा मामला रिजल्ट को लेकर हुआ। डेढ़ करोड़ छात्रों ने ये परीक्षा दी थी एनटीपीसी की, और बाद में ये हुआ कि आरआरबी की परीक्षा की घोषणा के साथ रेलवे ने ये कहा कि अब एक बार मेंस परीक्षा और ली जाएगी। तो पिछले दो साल से घर पर बैठे छात्र आक्रोशित हो गए और अचानक रेलवे स्टेशनों पर पूरे बिहार में और अब तो उत्तर प्रदेश में भी बड़ी संख्या में आक्रोशित छात्र स्टेशनों पर हंगामा कर रहे हैं। रेलवे ने अभी तक कोई पुख्ता जानकारी नहीं दी है। हालांकि रेल मंत्री ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहा है कि परीक्षाओं को स्थगित कर दिया गया है। अब देखना होगा कि छात्रों का आंदोलन कैसे रुकता है। पुलिस जो कर रही है वो निश्चित रूप से कहना पड़ेगा कि ये पुलिस बर्बर कार्रवाई कर रही है। पटना में छात्र हॉस्टलों में, छात्रावासों में घुसकर पुलिस बेरहमी से छात्रों को पीट रही है। जिन छात्रों ने ये परीक्षा नहीं दी है उनको भी पकड़ा जा रहा है। इन सब ज्यादती के खिलाफ छात्रों का गुस्सा और बढ़ते जा रहा है। तो देखते रहिए Vimarsh News. हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। आप जाइए www.vimarshnewslive.com पे हमारे चैनल को सर्च कीजिए, उसे सब्सक्राइब कीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको भी दबाइए ताकि आपको समय-समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। हमारे वेबसाइट पर भी जाकर आप खबरें पढ़ सकते हैं। तो देखते रहिए Vimarsh News. नमस्कार।